हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं Senpai Network और आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही ज़्यादा डिस्कस हुआ टॉपिक पर। जी हाँ गाइस, आज मैं बात करने जा रहा हूँ HighSchool DxD के सीजन 5 के बारे में। तो सच कहूँ तो मैं आज इसके बारे में वीडियो नहीं बनाना चाहता था, क्योंकि किसी भी एनिमे के सीक्वल के बारे में बात करना बहुत ही हार्ड जॉब होता है, जबकि आपके पास कोई डेफिनेट प्रूफ ही ना हो। जबकि बात हो रहा है एक पॉपुलर anime HighSchool DxD को लेकर, और HighSchool DxD जैसा एनिमे जिसको पहले से लगातार 4 सीज़न मिल गया है, और जब उसे अब आके कोई सीज़न नहीं मिल रहा है तब हम सोच सकते हैं कि प्रोडक्शन एक्स हो गया है। मतलब इन जैसे पॉपुलर सीरीज़ जिनको लगातार बहुत सारे सीज़न मिलने के बाद अचानक आके कोई और सीक्वल ना मिले, तब उनको फ्यूचर में कोई और सीक्वल मिलेगा या नहीं, ये प्रेडिक्शन के ज़रिए साबित करना एक बहुत ही मुश्किल काम है। और मैं HighSchool DxD को सीज़न 5 मिलेगा या नहीं इसके बारे में वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था और इतना बड़ा रिक्वेस्टेड टॉपिक को तो मैं यूं ही टाल नहीं सकता, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना सिचुएशन का आपके सामने एक्सप्लेन ही कर दूं। तो गाइस बिना वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहले एक बात बता देता हूं कि मैं आज यहाँ पर बस HighSchool DxD season 5 के रिलीज डेट के पॉसिबिलिटीज़ के बारे में बात करने जा रहा हूँ, और आप लोग डिसअपॉइंटेड मत होइएगा क्योंकि ये एक बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड टॉपिक है। इसलिए मैं आज यहाँ पर बात करूंगा कि अगर इसे सीजन 5 मिलेगा तो क्यों मिलेगा और अगर इसे नहीं मिलेगा तो क्यों नहीं मिलेगा। तो पहली बात तो ये है कि HighSchool DxD एक बहुत ही पॉपुलर सीरीज है, लेकिन फिर भी कभी भी सीजन 5 के चाहत में गूगल में HighSchool DxD season 5 देकर सर्च मत कीजिएगा। सिर्फ HighSchool DxD ही नहीं, कोई भी एनिमे के बारे में ऐसे सर्च मत कीजिएगा जब तक कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन ना हो, क्योंकि इन तरह के वेबसाइट्स हमेशा ही फ्रॉड होते हैं। वो बस पॉपुलर कीवर्ड्स यूज करके एडसेंस से रेवेन्यू कमाना चाहते हैं। अगर आप जानना ही चाहते हैं तो आप माई एनिमेलिस्ट या फिर एनिमे न्यूज़ नेटवर्क यूज़ कीजिए, वहाँ से आपको एकदम ऑफिशियल न्यूज़ जानने को मिलेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं HighSchool DxD के ऑथर इशिबुमी के बारे में। तो फर्स्ट जनवरी 2021 में उन्होंने पोस्ट किया था, अगर फैंस को HighSchool DxD season 5 चाहिए तो उनको लाइट नोवेल को सपोर्ट करना पड़ेगा। मतलब वो चाहते हैं कि ओवरसीज में जो लोग इंग्लिश में HighSchool DxD नोवेल पढ़ते हैं वो लोग ऑफिशियली नोवेल को इंग्लिश में खरीद के ऑथर को सपोर्ट करें। तो इससे ओवरसीज फैंस से भी ऑथर को थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाता है, और एनिमे का अगर नया सीजन आए भी तो प्रोडक्शन वालों को ऑडियंस का चिंता नहीं करना पड़ता है। तो जनवरी के उस ट्वीट में ऑथर ने जिस वॉल्यूम के लिए मदद मांगा था उस वॉल्यूम का सेल अच्छा गया। और ऑथर ने खुद के Twitter अकाउंट में भी ओवरसीज फैंस को शुक्रिया कहा।
और उसके बाद ऑथर ने फिर से ट्वीट किया कि अगर आपको एनिमे का सीज़न फाइव चाहिए तो फिर बेस्ट उपाय है लाइट नोवेल के नए इशू को सपोर्ट करना। और हमें फिर से देखने को मिला कि सेल अच्छा हुआ है और ऑथर भी शुक्रगुजार है। तो देखिए गाइस, यहाँ पर दो चीज़ हो सकता है। एक तो एनिमे के नाम पे लालच दे के ऑथर हमसे नोवेल खरीदवा रहे हैं, और दूसरा की है हाँ अगर हम ऐसे सपोर्ट करते रहे तो फ्यूचर में एनिमे का सीजन फाइव आ जाएगा। तो मुझे लगता है दूसरा होना ज़्यादा पॉसिबल है, क्योंकि मुझे नहीं लगता पहले वाला पॉसिबल होगा, क्योंकि आपको पता है इंटरनेट बहुत ही डेंजरस जगह है, स्पेशली जापान के लाइट नोवेल मांगा ऑथर्स के लिए। अगर आपने थोड़ा सा भी गलती किया तो फिर आप गए। और दूसरी बात होना बहुत ज़्यादा पॉसिबल है, क्योंकि देखिए रिसेंटली बहुत सारे अनपॉपुलर टाइप ऑफ एनिमे को सीक्वल मिल रहा है, जैसे कि misfit of demon king academy. मतलब वो एकदम भी ज़्यादा पॉपुलर नहीं था, उतना अच्छा भी नहीं था, लेकिन उसे सीक्वल मिल गया। और इस सीजन में देखिए how not to summon a demon lord, मतलब बस एक एची और फैन सर्विस एनिमे होने के वजह से उसे एक सीक्वल मिल गया। और आपने तो ज़रूर Redo of Healer super H X heroes के बारे में भूला ही नहीं होगा। और साथ ही साथ एक और fan service ecchi anime mother of the goddess dormitory को भी एक एनिमे मिल रहा है। मतलब देखिए आजकल एनिमे का टेस्ट इतना ज़्यादा बदल गया है कि लोग फैन सर्विस एची एनिमे को प्लॉट से ज़्यादा पसंद करते हैं, इसीलिए तो इतने सारे कमाल के एनिमेज आए। और HighSchool DxD अपने समय में एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर harem एनिमे हुआ करता था, तो शायद उसे सीजन फाइव मिल ही जाए, मतलब ऐसा नामुमकिन नहीं है। मतलब देखिए the devil is a part timer को सीजन टू लगभग सात आठ साल बाद मिल रहा है, और HighSchool DxD को तो सीजन फोर पहले से ही मिल चुका है, तो सीजन फाइव आने में ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं है। तो मुझे लगता है कि अगर सीजन फाइव मिल भी जाए तो वो बात प्रेडिक्टेबल ही होगा, क्योंकि पहली बात तो HighSchool DxD एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर एनिमे है, और सबसे बड़ी बात HighSchool DxD है एक फैन सर्विस एनिमे, और सबसे बड़ा प्रूफ अभी भी बाकी है। जापान में हर साल होता है काडोकावा लाइट नोवेल एक्सपो, और ये जापान का सबसे बड़ा लाइट नोवेल फेस्टिवल है। और इस एक्सपो की मदद से ही बहुत सारे सीरीज को एक सेकंड सीजन मिलता है, और साथ ही साथ नए लाइट नोवेल्स को एनिमे एडप्टेशन भी मिलता है। लास्ट ईयर में इसी एक्सपो पर ही rising of the shield hero का दो सीजन एक साथ अनाउंस हुआ था, और साथ ही साथ HighSchool DxD जैसा एक सिमिलर एनिमे डेटा लाइव को भी एक सीक्वल मिला है। और इसी एक्सपो पर ही इस साल the devil is a part timer को लगभग आठ साल बाद आके एक सीक्वल मिला है। तो समझ ही तो सकते हैं Kadokawa expo Japanese light novel को एनिमे एडाप्टेशन मिलने के लिए एक बहुत ही बड़ा स्टेज है। तो इस साल ना सही अगले साल, अगले साल ना सही उससे अगले साल शायद HighSchool DxD को सीजन फाइव मिल ही जाए। आपको लग रहा होगा कि मैं मजाक कर रहा हूँ, लेकिन देखिए guys devil is a part timer को भी लगभग सात आठ साल बाद आके सीजन टू मिला है, और उसके लाइट नोवेल खत्म होने के बाद ही ऐसा हुआ है। और अभी भी HighSchool DxD के लाइट नोवेल का सेल चल रहा है, तो शायद नेक्स्ट साल ही मिल जाए। लेकिन ये सब निर्भर करता है लाइट नोवेल के परफॉर्मेंस के ऊपर।
और हम इंडियन फैंस तो सपोर्ट करते ही नहीं, बस यही उम्मीद लगा सकते हैं कि यूएस यूके वाले थोड़ा सा खरीद कर सपोर्ट दे दे और उससे हमें फ़ायदा मिल जाए। तो गाइस यही था बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड एक टॉपिक। आपको क्या लगता है, क्या HighSchool DxD को सीजन 5 मिलेगा? ये हमें comment में बता दीजिए। ऐसे तरह तरह के वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहिए। तो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ।